Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat agriculture. दोस्तों, मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में एग्रोनॉमी का 50 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराने वाला हूं, जो आने वाली परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो एग्रोनॉमी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है। तो फ्रेंड देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भारत को किसने कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है? तो 20। भारत को 20 कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है। अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, भूमि की नमी मापी जाती है हाइग्रोमीटर द्वारा, पोटोमीटर द्वारा, टेंसियोमीटर द्वारा, रेगने रेनगेज द्वारा। तो टेंसियोमीटर द्वारा भूमि की नमी टेंसियोमीटर द्वारा मापी जाती है। अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन, गेहूं की पत्र पहली सिंचाई किस अवस्था पर देनी चाहिए? तो गेहूं की पहली सिंचाई सी आर आई अवस्था पर देनी चाहिए। गेहूं की पहली सिंचाई सी आर आई अवस्था में देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये सब क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग याद कर लीजिएगा। देखते हैं पांचवा, गेहूं का दाना कहलाता है केरियाप्सिस, सिलिकुआ, दाल पर, इनमें से कोई नहीं। तो केरियाप्सिस, गेहूं का दाना केरियाप्सिस कहलाता है। छठा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी सोयाबीन की किस्म है? एम थर्टीन, युक्ता, अलंकार, भाग्य। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, अलंकार। तो दोस्तों देखते हैं सातवां क्वेश्चन, सीड प्लांट तकनीक किस फसल में अपनाई जाती है? धान, गेहूं, आलू, तंबाकू। तो दोस्तों ए ऑप्शन नंबर सी आलू सही हो जाएगा। देखते हैं आठवां क्वेश्चन, जूट के रेशे को सड़ाने के लिए पानी का तापमान उत्तम माना जाता है। तो फ्रेंड्स चौंतीस डिग्री सेल्सियस। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जो 1960 में खुला था वह कौन सा है? तो इसमें दोस्तों ऑप्शन दिया गया है, पहला पी ए यू लुधियाना में, G B P U A T Pantnagar Nainital में, J N K V V Jabalpur में, यू ए एस बेंगलोर में। तो option number B Pantnagar Nainital में सही हो जाएगा। तो दोस्तों देखते हैं दसवां क्वेश्चन, भारत को किस भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारत को पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। दोस्तों देखते हैं ग्यारहवां, तो ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो झांसी में है। दोस्तों ये मैंने शायद करा दिया है पहले भी, इसको याद कर लीजिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
देखते हैं बारहवां क्वेश्चन दोस्तों, गेहूं के दाने में प्रोटीन किस रूप में पाई जाती है? तो ग्लूटीन के रूप में पाई जाती है दोस्तों। देखते हैं तेरहवां क्वेश्चन, सरसों का फल कहलाता है पोम, बेरी, सिलिकुआ, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सिलिकुआ सही हो जाएगा दोस्तों। देखते हैं चौदहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए चाय नकदी फसल है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। देखते हैं पंद्रहवां क्वेश्चन दोस्तों, गन्ने के टुकड़ों को बोने से पहले किस रसायन से उपचारित किया जाता है दोस्तों? तो एल्ड्रीन से, थायूरिया से, एगना एगलाल से, जिनेब से। तो एगलाल से, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन, तो सोलहवां क्वेश्चन, सिक्स रोजो का वानस्पतिक नाम है? तो हार्डियम बल्गेयर दोस्तों, हार्डियम बल्गेयर। देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन, बरसीम का उत्पत्ति स्थान है? तो मिस्र दोस्तों बरसीम का उत्पत्ति स्थान है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं अठारहवां क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी फसल में खैरा रोग लगता है? तो धान में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। देखते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन, धान की फसल में गंधी बग आक्रमण करता है? तो दाना सख्त पड़ते समय, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा दोस्तों। देखते हैं बीसवां क्वेश्चन, मूंगफली का उत्पत्ति स्थान है? तो ब्राजील मूंगफली का उत्पत्ति स्थान है। इसको भी याद कर लीजिएगा, जितने भी उत्पत्ति स्थान है उसमें से दो चार क्वेश्चन जरूर आएंगे दोस्तों, उसको याद कर लीजिएगा अच्छे से। दोस्तों आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। देखते हैं इक्कीसवां क्वेश्चन, मिस्कावी किस फसल की किस्म है? तो बरसीम की, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बरसीम की। देखते हैं बाईसवां क्वेश्चन, उड़द का उत्पत्ति स्थान है? तो उड़द का उत्पत्ति स्थान भारत है। ये तो और भी महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको भी याद कर लीजिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। देखते हैं तेईसवां क्वेश्चन दोस्तों, गन्ने की वृद्धि के लिए कितने उपयुक्त तापक्रम की आवश्यकता होगी? तो 20 से 30 डिग्री सेल्सियस। देखते हैं चौबीसवां क्वेश्चन, आलू का वानस्पतिक नाम है सोलेनम ट्यूबरेसम, सोलेनम ट्यूबरेसम। देखते हैं पच्चीसवां क्वेश्चन, एस्कुलेंटम ट्रिटिकेल एक संकरण है गेहूं और राई का। एस्कुलेंटम ट्रिटिकेल एक संकरण है गेहूं और राई का, राई मतलब सरसों। देखते हैं छब्बीसवां क्वेश्चन दोस्तों, कल्याण सोना निम्नलिखित में से किसी किस फसल की किस्म है? तो गेहूं का। दोस्तों ये वही बहुत महत्वपूर्ण है।
जितने को मैं इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ दोस्तों उसको खास कर याद कर लीजिएगा आप लोग। देखते हैं सत्ताईसवां क्वेश्चन। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखते हैं, मार्कोनी गेहूं का वानस्पतिक नाम है ट्रिटिकम ड्यूरम। ट्रिटिकम ड्यूरम मार्कोनी गेहूं का वानस्पतिक नाम है। देखते हैं अट्ठाईसवां क्वेश्चन दोस्तों, लेंस क्लूनेरस किस फसल का वानस्पतिक नाम है? तो मसूर का। देखते हैं उनतीसवां क्वेश्चन। उनतीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी लंबी अवधि का प्रकाश चाहने वाला पौधा नहीं है? तो धान लंबी अवधि का प्रकाश चाहने वाला पौधा नहीं है, इसको लंबी बारिश की आवश्यकता होती है दोस्तों। देखते हैं तीसवां क्वेश्चन दोस्तों, आलू में सिंचाई की सबसे क्रांतिक अवस्था है पच्चीस प्रतिशत कंद बनते समय दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखते हैं इकतीसवां क्वेश्चन, धान में कितने पुंकेसर पाए जाते हैं? तो धान में छह पुंकेसर पाए जाते हैं दोस्तों। देखते हैं बत्तीसवां क्वेश्चन, अर्केल किस फसल की किस्म है? तो अर्केल मटर की किस्म है। देखते हैं तैंतीसवां क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति अमेरिका की है? गॉसिपियम बारबंडेस अमेरिका की प्रजाति है। गॉसिपियम बारबंडेस अमेरिका की प्रजाति है दोस्तों। देखते हैं चौंतीसवां क्वेश्चन, चुकंदर किस कुल से संबंध रखता है दोस्तों? तो चीनोपी चीनोपोडिएसी से, चीनोपोडिएसी से संबंध रखता है दोस्तों चुकंदर। तो देखते हैं पैंतीसवां क्वेश्चन दोस्तों, सोयाबीन में कितने किग्रा प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों? तो सत्तर से अस्सी किग्रा प्रति हेक्टेयर। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखते हैं छठवां क्वेश्चन दोस्तों, सॉरी छत्तीसवां क्वेश्चन, सोयाबीन में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है? तो सोयाबीन में चालीस प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है दोस्तों, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। देखते हैं पैंतीसवां क्वेश्चन दोस्तों, सॉरी सैंतीसवां question, H seven by seven किस फसल को की किस्म है? तो ज्वार की किस्म है दोस्तों। एच सेवन बाई सेवन ज्वार की किस्म है। देखते हैं अड़तीसवां क्वेश्चन दोस्तों, भारत की फसल सघनता है एक सौ बयालीस प्रतिशत। देखते हैं उनतालीसवां क्वेश्चन, कुफरी सिंदूरी आलू की कौन सी किस्म है? तो पछेती किस्म है। कुफरी सिंदूरी आलू की पछेती किस्म है दोस्तों। देखते हैं चालीसवां क्वेश्चन, होलोट्रेचिया कॉन्सिगुनिया किसका पीड़क कीट है? हेलोट्रेचिया कोनासिनुगिनिया किसका पीड़क कीट है? तो मूंगफली का दोस्तों। शब्द थोड़ा बड़ा है, इसको याद कर लीजिएगा दोस्तों, बोलने में कुछ गलती हो गई है। देखते हैं इकतालीसवां क्वेश्चन, सरसों में जिप्सम किस एक की पूर्ति के लिए दिया जाता है? तो गंधक की पूर्ति के लिए दिया जाता है दोस्तों। देखते हैं बयालीसवां क्वेश्चन, रोपण विधि द्वारा बासमती धान की बीज दर होती है तो 35 से 40 किग्रा प्रति हेक्टेयर दोस्तों। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद कर लीजिएगा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखते हैं तिरालीसवां क्वेश्चन दोस्तों, सापेक्ष खरपतवार है किसी फसल में अन्य फसल का पौधा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। खेत में उसी फसल का पौधा परंतु प्रजाति दूसरी, ये गलत है दोस्तों, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों, इसको भी याद कर लीजिएगा। देखते हैं चौवालीसवां क्वेश्चन, चुप सोना प्रजाति है तो कसावा की, शकरकंद की, जमीकंद की, आलू की। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आलू की सही हो जाएगा दोस्तों, इसको भी याद कर लीजिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। देखते हैं पैंतालीसवां क्वेश्चन दोस्तों, दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है राइजोबियम के द्वारा दोस्तों, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। देखते हैं छियालीसवां क्वेश्चन दोस्तों, धान के पौधों में पेनिकल बनने की क्रिया आती है कल्ले बनने के बाद। धान के पौधों में पेनिकल बनने की क्रिया कब आती है दोस्तों? तो धान के पौधों में पेनिकल बनने की क्रिया कल्ले बनने के बाद आती है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखते हैं सैंतालीसवां क्वेश्चन दोस्तों, मक्के के पौधे में सिल्क पहले निकलता है, रिसेल पहले निकलता है, उपरोक्त दोनों साथ साथ निकलते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों रिसेल सबसे पहले निकलता है मक्के के पौधे में से। और दोस्तों एक बात और, मक्का एक ऐसी फसल है जो तीनों ऋतुओं में उगाई जाती है, खरीफ, रबी, जायद तीनों मौसम में मक्का को उगा सकते हैं दोस्तों। देखते हैं अड़तालीसवां क्वेश्चन, एपीकल्चर निम्नलिखित में से किस शब्द से लिया गया है दोस्तों? तो लैटिन शब्द से लिया गया है दोस्तों एपीकल्चर। देखते हैं उनचासवां क्वेश्चन दोस्तों, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। उत्तर प्रदेश में कुल कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? तो कुल नौ जलवायु क्षेत्र हैं दोस्तों, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश में कुल नौ जलवायु क्षेत्र हैं दोस्तों। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्तों तक भी वीडियो पहुंच सके, ताकि उनकी भी तैयारी अच्छे से हो सके। जय।